अज मैं आप लोग को बताऊंगी कि तीजवर्ट कैसे किया जाता है और क्या क्या समयगिरी चाहिए सबसे पहले आप गोड़ गनेस पारवती तीनों कम होती अलग-अलग मिलता है तो वो ले ले या फिर साथ में भी मिलता है तो वो भी ले ले और फल में पांच फल चाहिए अब जो भी ला सकते है नेरंगी सेव संत्रा जो भी है आपके पास अपलेवल मार्केट में मिलता है और यह देखे कलस मैं बठाई हूं यह पी कासा का है यह कलस और इसमें आम का पल्लो दिये है उपर से मिट्टी का वरतन है फिर एक दिया जो म पुरे रात जलेगी और मिठाई में देखिए मैं घर में पकाई हूँ यह साचो और बतासा है लड़ू है और दो रसूले है और यह मिक्स वालाई चोड़ा है और बदाम सब है और आप यह बूक ले आए कता पढ़ने के लिए और यह दो दिये दिये चाहिए एक कपूर का और यह तेल का सरसो तेल का और यह वाला जो आप देख रहे हैं यह तो चाहिए यह चाहिए सुगंतित के लिए यह लाने से यह जलाने से काभी बगवान खुश होते हैं और परसन्य भी होते हैं और मैं यहाँ पे जयल भी बढ़के रखी हूँ और उसमें जो आए कि तुल प्रशी का पता भी रखी हूँ और ये नारियल में अलग से रखी हूँ जिसमें एक फूल और दागा से बांद करके उसको रखी हूँ एक मुर्ती फोटो लाई हूँ गोडी माका और संकरवगवान का जिसमें फूल लगाई हूँ माला उसके बाद ये आप देख सकते हैं एक हल्दी का गिराव बना हूँ वो एक बतासा फूल तुलसी और सुपारी ये चाहिए और आप संकरवगवान को पुझा करने के लिए सबसे पहले आप कच्छे दूर से नाला ये उसको तीन वार ओम गनेश आयनमा बोल करके और पारवती को भी और गनेश वगवान को भी ना पहना पारवती को चुनी ओडाना है फिर उसे साथ वार सिंदूर पहना नहां और उसे पुरा जो स्रिंगाना था वह सारा चीज लगाना है और ये पूजा हूंकिया जिससे मयापारवती बहुत कोष़ रहाते हैं शातवा सिंदू इसलिए लगाते हैं जिससे रात बर जगले काद सुबा जब मयापारवती को जाते हैं हम लोग पानी में रखने तभी वो साथ थो हम अपने सुहाग वापस ले लेते हैं और बोलते हैं मेरे उपने पती को लबी आयू रखे तो अगर आप लोग नए नए तीज कर रहे हैं समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है तो दोस्तों इस वीडियो को लाज तक देखें और जो जो समागरी चाहिए वो इस वीडियो में दिया हुआ एक बार ज़रूर हमारे आप साल कुछ वीडियो ते यह नहीं है